Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. आज की क्लास में हमें lok sabha कवर करना है। लास्ट सेशन में हम लोगों ने राज्यसभा किया था और वहाँ पे मुझसे एक मिस्टेक हो गई थी, सॉरी फॉर that. Mistake ये थी कि मैंने ऐसा कहा था, मैं आपको लिख के बताती हूँ, मैंने ऐसा कहा था कि जो व्यक्ति जिस स्टेट की कॉन्स्टिट्यूएंसी से होगा, मतलब जिस स्टेट की इलेक्टोरल लिस्ट में होगा, वो वही की राज्यसभा का मेंबर बन सकता है, वही उसी स्टेट की राज्यसभा सीट का मेंबर बन सकता है। लेकिन ये जो प्रोविज़न है ये 2003 में रिपील कर दिया था। सॉरी फॉर that, मैंने ये बता दिया था कि अभी भी वही है, ठीक है। तो मैंने क्या कहा था, मैंने ऐसा कहा था कि मान लीजिए कोई एक पर्सन है, ये पर्सन गुजरात से बिलोंग करता है, गुजरात की इलेक्टोरल लिस्ट में इसका नाम है, गुजरात की इलेक्टोरल लिस्ट में इसका नाम है, तो ये व्यक्ति हरियाणा, पंजाब या मध्य प्रदेश या किसी और स्टेट के अंदर राज्यसभा की सीट से नहीं इलेक्ट हो सकता। ये बात गलत है, ये बात अब रिपील हो चुकी है। आप अब कहीं की इलेक्टोरल लिस्ट में हो, पर इलेक्टोरल लिस्ट में आपका नाम होना चाहिए ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी, और आप किसी दूसरे स्टेट के राज्यसभा सीट के लिए भी इलेक्ट हो सकते हैं। सॉरी फॉर that, मैंने ये गलत बता दिया था लास्ट सेशन में। तो अभी हमें आज की क्लास में lok sabha करना है, पर उससे पहले मैं आपको अपने parcham क्लास के बारे में एक बहुत ही अच्छी या बहुत ही मैं कहूँगी एक very best initiative for you guys आया है। ये क्या है? करंट अफेयर रफ्तार। जो स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही है रिवीजन करने में कि इतना सारा क्रैम कैसे करे, इतना सारा लर्न कैसे करे, ये अपॉइंटमेंट्स भी करना है, ऑबिचुरीज भी करना है, प्लीज़ कोई ऐसा हो जो हमें बोल के बता दे सारी बात। तो करंट अफेयर रफ्तार जो है वो ऐसा ही है। जितने भी जनवरी से जून छः महीने तक की जितनी भी हेडलाइंस 2023 की, वो सारी हेडलाइंस आपको मिलेगी, जिसके अंदर books and authors, appointments, award, obituary, state news, science tech, national news, government scheme, summits, conferences, banking, finance, international news, sports, index, ranking, ये सब कुछ कवर होगा। पूरे छः महीने की हेडलाइंस आपको एक जगह मिल जाएगी, रिवीजन करने में वक्त लगेगा ही नहीं, ठीक है। और ये जो इनिशिएटिव है ये हमारी ऐप पर आ चुका है, आप चाहे तो परचेज कर सकते हैं। अब हम अपनी स्टार्ट करते हैं lok sabha को। देखो, मैंने आपको ये कहा था कि पार्लियामेंट के अंदर तीन सेशन होते हैं, पार्लियामेंट के अंदर तीन ऑर्गन होते हैं। कौन कौन से ऑर्गन होते हैं? एक होता है lok sabha, तीन ऑर्गन, एक होता है lok sabha, एक होता है राज्यसभा और एक होता है प्रेसिडेंट। हमने प्रेसिडेंट और राज्यसभा कर लिया है, अब हम lok sabha को कवर कर रहे हैं, ठीक है। अब lok sabha को और क्या कहते हैं? lok sabha को लोअर हाउस भी कहते हैं।
क्या कहते हैं? लोअर हाउस, निम्न सदन कहते हैं या हाउस ऑफ द पीपल कहते हैं। और क्या कहते हैं? House of the people, lower house कह दो या हाउस ऑफ द पीपल कह दो, lok sabha को कहते हैं। ठीक है, पहली चीज। अब उसी तरीके से प्रोसीजर से चलेंगे जैसे हम राज्यसभा में चले थे। पहले हम क्या करेंगे कि lok sabha के अंदर मैक्सिमम लोग कितने हो सकते हैं, मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी हो सकती है इसकी, उसकी बात करते हैं। lok sabha में मैक्सिमम स्ट्रेंथ 252 होती है, 552, मैक्सिमम 552 हो सकती है, ले, लेकिन एट प्रेजेंट 545 है। ठीक है, 543, 545 ये वेरी कर रहा है, 545 है अभी मान के चले। ठीक है, ये सात सीटें जो है वो जो हमारा पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके लिए छोड़ी हुई है। अब इसमें से किस किस की स्टेट स्टेट की कुछ सीट्स होती हैं, यूटी की कुछ सीट्स होती हैं, ठीक है, और कुछ स्टेट सीट्स जो है वो नॉमिनेटेड होती थी। मैंने क्या कहा? नॉमिनेटेड होती थी, ये थी था। क्या होता था, जो हमारे देश के प्रेसिडेंट हैं, जो हमारे देश के प्रेसिडेंट हैं वो दो एंग्लो इंडियन को दो एंग्लो इंडियन को lok sabha के लिए नॉमिनेट करते थे, दो एंग्लो इंडियन को lok sabha के लिए नॉमिनेट करते थे, लेकिन जनवरी 2020 से इस बात को भी रिपील कर दिया है। अब कोई भी रिजर्वेशन एंग्लो इंडियन के लिए नहीं होगा। ठीक है, यानी पहले दो एंग्लो इंडियंस को प्रेसिडेंट जो है वो नॉमिनेट करते थे lok sabha में और एक गवर्नर भी करते थे। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में गवर्नर एक सीट के लिए एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करते थे। ये दोनों ही प्रोविजंस जनवरी 2020 से हटा दिए हैं। कैसे हटाए हैं उसकी अभी बात करेंगे। ठीक है, तो ये मैक्सिमम स्ट्रेंथ है 552, जिसमें स्टेट के, यूटी के और नॉमिनेटेड पर्सनालिटी होती थी। अब नॉमिनेटेड नहीं होंगे, स्टेट और यूटी के इलेक्टेड मेंबर्स इसका हिस्सा बनेंगे। ठीक है, इलेक्टेड मेंबर इसका हिस्सा बनेंगे। अब lok sabha के अंदर भी इट डिपेंड्स कि आपके स्टेट की पॉपुलेशन क्या है, आपके स्टेट की जनसंख्या क्या है। स्टेट की जनसंख्या ज़्यादा है तो lok sabha में आपके राज्य से ज़्यादा लोग होंगे। ठीक है, लोक आपके स्टेट में पॉपुलेशन कम है तो lok sabha में आपके स्टेट से कम लोग होंगे। तो अगर मैं मेरे स्टेट की बात करूं, मेरा स्टेट है हरियाणा, ठीक है, और मैं हमारे यहाँ पे राज्यसभा के लिए फाइव पर्सन्स इलेक्टेड होते हैं और lok sabha के अंदर हरियाणा की टेन सीट्स हैं। आपको ये बताना है कि आपके स्टेट की lok sabha में कितनी सीटें। हालांकि बहुत सारे बच्चों ने राज्यसभा के साथ ही बता दिया कि lok sabha की इतनी है, पर फिर से मुझे यूं बताओगे कि lok sabha की सीट्स आपके स्टेट की कितनी है। ठीक है, तो ये बात मेरे स्टेट की मैंने बताई आप। इट डिपेंड्स ऑन पॉपुलेशन कि आपके स्टेट की पॉपुलेशन क्या है और आपके स्टेट से कितनी सीटें जो है वो भरी जाएंगी। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोगों को lok sabha का मेंबर बनना है, यानी इसके क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे कैसे कैसे कोई बन सकता है lok sabha का मेंबर। पहली चीज तो आप सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए, ये तो हर जगह है। दूसरी चीज, आपकी एज 25 एज कंप्लीट हो जानी चाहिए, 25 साल की उम्र आपकी कंप्लीट हो जानी चाहिए। ठीक है, आप 25 साल पूरे कर चुके हो, राज्यसभा में 30 साल था, यहाँ 25 साल है। ठीक, ये दो क्वालिफिकेशन अगर आपने पूरी कर दी तो आप lok sabha के मेंबर बन जाओगे। और आप भारत की इलेक्टोरल लिस्ट में होने चाहिए, भारत की इलेक्टोरल लिस्ट में होने चाहिए। और अब अब तुमने क्वालिफिकेशन कर दिया, अब क्या है, अब आपका election होगा, अब आपका election होगा। election कौन करवाएगा? election कमीशन ऑफ इंडिया कराएगा। ठीक है, भारत का चुनाव आयोग जो है वो election करवाएगा। election करवा दिया। अब मैनर ऑफ election, कैसा election होता है? मैनर ऑफ election, election होता कैसा है? यहाँ पे election डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट election होता है। ठीक है, डायरेक्ट election होता है मतलब हम लोग lok sabha की election में हिस्सा लेते हैं। भारत के लोग जो है वो खुद जाके वोट दे के आते हैं lok sabha की सीट्स को भरने के लिए। यानी यहाँ लोकतंत्र को दिखाया जा रहा है, इसलिए कहा जाता है कि जो lok sabha है, जो lok sabha है वो डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता है। किसको? डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि यहाँ पे वोट हम खुद दे के आते हैं, भारत के लोग दे के आते हैं, इसलिए वो लोकतंत्र यानी भारत की डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इस बात को याद रखोगे। तो election कमीशन ऑफ इंडिया हमारा election करवाएगा, यानी लो-, lok sabha के election कराएगा। मैनर ऑफ election डायरेक्ट होता है, lok sabha डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता है। अब इलेक्ट हो गए तो आपके ओथ की बारी है। ओथ कौन दिलवाएंगे? Oath election commission of India जिस भी पर्सन को अपॉइंट करेंगे आपकी ओथ के लिए, वही व्यक्ति आपको ओथ, वही व्यक्ति आपको शपथ दिलाएगा। ठीक है, ठीक है, आप शपथ लेते हैं सिक्रेसी की, आप शपथ लेते हैं कि भारत के संविधान की रक्षा करेंगे, भारत के संविधान में विश्वास रखेंगे, इसकी रिस्पेक्ट करेंगे, इस तरीके की ओथ आप लेते हैं। ठीक है, उसके बाद ओथ हो गया। अब आपका tenure कितना है? आपका tenure जनरली होता है 5 इयर्स, जनरली होता है 5 इयर्स। लेकिन अगर इमरजेंसी लगी है देश में, अगर देश के अंदर आपातकाल, अगर देश के अंदर इमरजेंसी लगा है, तो आपका ये tenure एक्सटेंड भी हो सकता है फॉर 1 ईयर। ठीक है, एक्सटेंड भी हो सकता है फॉर 1 ईयर। एक साल के बाद आपको फिर से अनुमति लेनी पड़ेगी और फिर से एक्सटेंशन हो सकता है। तो इस तरीके से एक साल के लिए आपका tenure एक्सटेंड भी हो सकता है। वैसे अमूमन 5 साल होता है lok sabha का, लेकिन इमरजेंसी अगर लगी हो देश के अंदर तो एक साल tenure एक्सटेंड भी हो जाता है। ये बात हो गई tenure की। इतनी चीजें हम लोग एक बार स्लाइड्स में पढ़ लेते हैं, ठीक है, उसके बाद आगे की बात करेंगे। देखो ये क्या कह रहा है, कह रहा है मैक्सिमम सीट्स कितनी हो सकती है, मैक्सिमम सीट्स 552 हो सकती है, स्टेट और यूटी से 530 सीट होती है, ठीक है, स्टेट, स्टेट से 530 होती है, यूटी से 20 होती है, और जो दो सीट है वो दो एंग्लो इंडियन की होती थी, लेकिन इसको जनवरी 2020 से डिसकंटिन्यू कर दिया है, ठीक है। राज्यसभा में क्या था, मैक्सिमम स्ट्रेंथ 250 थी, ठीक, और 12 लोग जो है वो नॉमिनेट होते हैं, होते रहेंगे, अभी भी नॉमिनेट होते हैं। इसके बाद क्या लिखा हुआ है कि lok sabha डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता है, ये मैंने आपको बता दिया। राज्यसभा को council of State कहते हैं, इसको हाउस ऑफ द पीपल कहते हैं। ये फेडरलिज्म को शो करता है। फेडरलिज्म का मतलब क्या होता है, संघवाद, मतलब स्टेट की पावर दिखाता है। जिन लोगों को आपने इलेक्ट किया था, एमएलएज को आपने इलेक्ट किया था, वो एमएलए आगे जाके राज्यसभा के मेंबर्स को अंदर हिस्सा ले रहे हैं, election में हिस्सा ले रहे हैं, इसलिए ये फेडरलिज्म को शो कर रहा है, ठीक है। जबकि lok sabha के अंदर हम लोग खुद वहां पे वोट दे के आते हैं, इसलिए डेमोक्रेसी को शो कर रहा है। ये एक परमानेंट चैम्बर है, ये परमानेंट चैम्बर नहीं है, क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है, free and fair, free and fair election. हर पांच साल के बाद फ्री और फेयर रेगुलर election ही डेमोक्रेसी की पहचान है, और lok sabha डेमोक्रेसी को रिप्रेजेंट करता है। ये परमानेंट चैम्बर नहीं है, पांच साल के बाद हट जाता है, ठीक है। यहाँ इनडायरेक्ट election है, यहाँ डायरेक्ट election है, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज से जो भी लोग 18 प्लस एज के हैं वो यहाँ पे वोट देंगे। यहाँ पे पावर नहीं है मनी की, और इसके पास सारी पावर होती है मनी की। मैं आपको बताऊंगी ये बात, थोड़ा सा आगे समझ लेते हैं उसके बाद, ठीक है। आर्टिकल 334 क्या कहता है? आर्टिकल 334 रिजर्वेशन की बातें कर रहा है, एससी एसटी की रिजर्वेशन की बातें करता है, और साथ में कहता है कि दो एंग्लो इंडियंस को, दो एंग्लो इंडियंस को प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे। एससी एसटी के रिजर्वेशन की बात करता है और साथ में कहता है कि दो एंग्लो इंडियंस को प्रेसिडेंट अपॉइंट या नॉमिनेट करेंगे। देखो ये कब होते थे एंग्लो इंडियंस नॉमिनेट? जब इनका एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं होता था, जब ये इनफ रूप में इतने lok sabha के अंदर नहीं बैठे होते थे कि इनकी भी कोई आवाज उठा सके, तो उस वक्त क्या कहा कि हर व्यक्ति अपने हक के लिए बोल सकता है, तो एंग्लो इंडियंस को भी यहाँ पे लाओ ताकि एंग्लो इंडियंस से रिलेटेड भी प्रोविजंस बन सके। तो इनका एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन नहीं होता था, तो इसलिए दो एंग्लो इंडियंस को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते थे। लेकिन आज के दिन ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है कि एंग्लो इंडियंस का एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन lok sabha में नहीं है, ऑलरेडी वहां पे एंग्लो इंडियंस हैं, तो अलग से नॉमिनेट करने की नीड नहीं है। एससी एसटी का जो रिजर्वेशन है वो रहेगा, लेकिन एंग्लो इंडियंस वाले जो दो सीटें होती थी अब वो नहीं भरी जाएंगी। आर्टिकल 334 में पार्लियामेंट के बारे में ये बात लिखी हुई है, और आर्टिकल 331 के अंदर क्या लिखा हुआ है? आर्टिकल 331 क्या कहता है कि प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट जो है एंग्लो इंडियंस को नॉमिनेट करेगा अगर एडिक्वेटली रिप्रेजेंट वो नहीं करता है, ठीक है। और आर्टिकल 333 में लिखा हुआ है कि जो गवर्नर है, जो गवर्नर है वो स्टेट लेजिस्लेचर के लिए, स्टेट लेजिस्लेचर के लिए एक सीट पर एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करेगा। Anglo Indian community legislative assembly के अंदर एक सीट पे, ठीक है, वन मेंबर, एक मेंबर को नॉमिनेट करेगा। ये दोनों ही बात जो है वो डिसकंटिन्यू हो गई है one zero fourth constitutional amendment act से। दोनों ही बातों को हटा दिया गया है जनवरी 2020 में। अभी डीलिमिटेशन क्या होता है, डीलिमिटेशन क्या होता है समझो। देखो जैसा मैंने आपको बताया कि होता क्या है डीलिमिटेशन, या मैं इसको समझाती हूँ डीलिमिटेशन कमीशन क्या होता है। जितना आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर, जितना आपके स्टेट्स के अंदर पॉपुलेशन है, उस हिसाब से आपकी सीटें फिक्स होती है। तो इससे क्या हुआ, लोग राज्यों के अंदर होड़ लग गई जनसंख्या बढ़ाने की कि lok sabha में हमारे लोग ज्यादा होंगे तो हमारे लिए कानून अच्छे बनेंगे, हमारे लिए कानून बायस्ड होंगे। तो इससे क्या हो रहा था, देश के नेचुरल रिसोर्सेज को नुकसान पहुंच रहा था, यानी कि जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ रही थी। तो क्या किया जाता था, डीलिमिटेशन कमीशन बनाया जाता था। डीलिमिटेशन कमीशन का काम क्या होता था, डीलिमिट करना। डीलिमिटेशन, इसमें क्या होता है कि हर election के बाद, या मैं कहूंगी हर सेंसस के बाद, सेंसस क्या होता है, पॉपुलेशन, जनगणना, ठीक है, जन जनसंख्या को गिनना। हर सेंसस के बाद ये देखा जाता था कि आपके स्टेट की पॉपुलेशन क्या है और उस स्टेट के हिसाब से, उस स्टेट के हिसाब से lok sabha में आपकी सीट्स जो है वो वेरी करती थी। जनसंख्या ज्यादा हो गई तो आपको ज्यादा सीट एलोकेट कर देंगे, जनसंख्या कम हो गई तो आपको कम सीट एलोकेट करेंगे। तो इस हिसाब से देश के अंदर पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा था। 1952 में पहली बार डीलिमिटेशन कमीशन बिठाया, देन 1962 में, देन 1972 में, ठीक है, और फाइनली 2002 में। और इसके बाद ये कह दिया 2002 में कि अब हम सीटों को वेरी नहीं करेंगे, हम lok sabha सीटों को वेरी नहीं करेंगे, आपको पॉपुलेशन कंट्रोल करना होगा। हम सीट जितनी है उतनी ही रखेंगे, इन सीटों को फिक्स रखेंगे अप टू 2026, 2026 तक हम कोई डीलिमिटेशन कमीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है। आपको आपके स्टेट की पॉपुलेशन को ही कंट्रोल करना पड़ेगा, हम कोई डीलिमिटेशन नहीं करेंगे, हम सीटों को वेरी नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये बात 2026 तक कर दी, ठीक है, 2026 तक, अप टू ईयर 2026। और ऐसा काम eighty fourth constitutional amendment act, eighty fourth constitutional amendment act 2001 से किया है। ये सारी बातें यहाँ पे लिखी गई है, ठीक है। क्वालिफिकेशन हमने पढ़ी थी कि क्वालिफिकेशन 25 साल की उम्र पूरी हो जानी चाहिए, आप भारत के सिटीजन होने चाहिए। election कमीशन जिस भी पर्सन को ऑथोराइज करेगा वो उसके सामने आपको शपथ लेनी है। जो लोग S C S T caste से बिलोंग करते हैं, उन लोगों को अगर रिजर्वेशन की सीट पे लड़ना है तो उनको दिखाना पड़ेगा कि हम एस सी एस टी हैं, हम इस इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और ये जनरल के क्लास पर भी लड़ सकते हैं। ठीक है, रिजर्वेशन की क्लास के साथ साथ जनरल कैटेगरी पर भी लड़ सकते हैं। लेकिन जो जनरल वाले लोग होते हैं, जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है, वो केवल अनरिजर्व्ड सीट पर ही लड़ेंगे, वो एस सी एस टी की सीट पर नहीं लड़ेंगे। मैंने क्या कहा, एस सी एस टी वाले खुद की रिजर्व्ड कोटे पे और जनरल अनरिजर्व्ड कोटे पे भी लड़ सकते हैं, लेकिन जो जनरल वाले हैं, जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है, वो एस सी एस टी वाली सीट्स पर नहीं लड़ सकते, वो केवल खुद की सीटों पर ही फाइट करेंगे। ठीक है, tenure क्या है? Usually five years from the date of first sitting of Lok Sabha. Generally पांच साल होता है जब से lok sabha की पहली मीटिंग होती है। इसको एक्सटेंड भी कर कर सकते हैं, किस केस में? इमरजेंसी के केस में। पांच साल से पहले डिसॉल्व भी हो सकती है, पांच साल से पहले डिसॉल्व भी हो सकती है। डिसॉल्व कब होगी? मान लीजिए जो हमारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, जो हमारी सरकार है, उस सरकार का बहुमत खत्म हो जाए, उस सरकार की मेजोरिटी लूज हो जाए, नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाए, तो lok sabha पांच साल से पहले खत्म भी हो सकती है। ठीक है, अब इनके ऑफिशियल्स की बात करते हैं। पहले कंपैरिजन देख लीजिए। राज्यसभा का ऑफिशियल वाइस प्रेसिडेंट होता है, यहाँ स्पीकर होता है। ये जो चेयरमैन होता है ये राज्यसभा का मेंबर नहीं होता, यहाँ जो स्पीकर होता है वो lok sabha का मेंबर होता है। ठीक है, डिप्यूटी चेयरमैन राज्यसभा का मेंबर होता है, यहाँ जो डिप्यूटी स्पीकर है ये lok sabha का मेंबर होता है। ठीक है, जो पैनल होता है मैक्सिमम सिक्स लोगों का होता है, यहाँ पैनल दस लोगों का होता है। ठीक है, राज्यसभा में जितने भी लोग पार्लियामेंट्री कमेटी में जितने भी लोग राज्यसभा से जाएंगे उनका नॉमिनेशन राज्यसभा का चेयरमैन करता है। ऐसे ही पार्लियामेंट्री कमेटीज के अंदर जितने मेंबर lok sabha से जाएंगे उनका नॉमिनेशन स्पीकर करेगा। ठीक है, ये अपने हाउस यानी राज्यसभा के बिजनेस को कंडक्ट करता है, ये lok sabha के बिजनेस को कंडक्ट करता है। वो भी कास्टिंग वोट देता है, टाई ब्रेकर वोट देता है, ये भी टाई ब्रेकर वोट देता है। उसकी सैलरी अलाउंसेस भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आती है, यहाँ पे भी salary and allowance consolidated fund of India से ही आती है। ठीक है, जो इंग्लैंड का स्पीकर है और भारत का स्पीकर है, इंग्लैंड का स्पीकर क्या, जैसे ही वो स्पीकर बन जाएगा वो पॉलिटिकल पार्टी से रिजाइन कर देगा। किसी पॉलिटिकल पार्टी का व्यक्ति इंग्लैंड में स्पीकर नहीं बन सकता। भारत के अंदर ऐसा नहीं है, वो पॉलिटिकल पार्टी से रिजाइन नहीं करता। जैसे आप देखते हो अभी बीजेपी के स्पीकर हैं, ठीक है, तो उनको पॉलिटिकल पार्टी से रिजाइन नहीं करना। यहाँ पे इंग्लैंड के अंदर क्या होता है, अगर कोई व्यक्ति स्पीकर बन गया तो वो एंटायर लाइफ के लिए स्पीकर बना रहेगा। यहाँ पे ऐसा नहीं है। भारत के अंदर जब तक lok sabha है तब तक वो स्पीकर रहेगा, जैसे ही वो lok sabha हट जाती है स्पीकर को भी अपना पद खाली करना पड़ेगा।
अब अगर स्पीकर की बात करें, स्पीकर ऑफ lok sabha की बात करें, तो जो स्पीकर का election और tenure है, ठीक है, जो स्पीकर का election एंड tenure है उसकी बात कर रहे हैं। जो भी स्पीकर बनेगा वो lok sabha का ही मेंबर होगा। जो भी स्पीकर होगा उसको lok sabha के मेंबर में से election होंगे स्पीकर के, ठीक है, election होंगे स्पीकर के, और जो election किस दिन होगा, डेट ऑफ election, उसको प्रेसिडेंट फिक्स करेंगे। कौन करेंगे? प्रेसिडेंट फिक्स करेंगे, ठीक है। election होगा और election में हिस्सा कौन लेंगे? जो lok sabha के लोग हैं उनमें से ही कोई एक व्यक्ति इलेक्ट होगा स्पीकर के लिए, ठीक है। Speaker remain office during the life of Lok Sabha. जब तक lok sabha है, चाहे पांच साल, चाहे छह साल, चाहे चार साल, चाहे तीन साल, तब तक ये ये स्पीकर बना रहेगा। इसका पोस्ट जो है वैकेट कब कब होगा, स्पीकर की पोस्ट वैकेट कब कब होगी? अगर वो lok sabha का मेंबर ही नहीं रहे, मान लो डिस्क्वालीफाई कर दिया उसको। दूसरा, अगर वो रिजाइन कर दे तो स्पीकर रेजिग्नेशन किसको देते हैं? डिप्यूटी स्पीकर को। किसको? डिप्यूटी स्पीकर को देते हैं। या फिर उनको चौदह दिन का एडवांस नोटिस देके रिमूव कर दिया जाए। इन तीन परिस्थितियों में इनका पद जो है वो वैकेट होगा। इनकी पावर्स और फंक्शन की अगर हम बात करें, स्पीकर की पावर और फंक्शन, इनका काम क्या होता है? पूरे हाउस के अंदर डिसिप्लिन मेंटेन करना, डेकोरम मेंटेन करना। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के फाइनल इंटरप्रेटर होते हैं। lok sabha के अंदर प्रोसीजर या बिजनेस कैसे होगा वो यही बताएंगे, ठीक है। और अगर कोरम मेंटेन नहीं हो रहा है, मतलब कि अगर मीटिंग के अंदर वन टेंथ लोग हाउस के नहीं पहुंचे हैं, 545 में से 55 लोग नहीं पहुंचे हैं, तो ये उस मीटिंग को सस्पेंड कर सकते हैं कि पहले कोरम मेंटेन करेंगे, पहले सब लोगों को बुलाएंगे, उसके बाद ही मीटिंग शुरू होगी, ठीक है। He does not vote in first instance, कभी भी पहले वोट नहीं देंगे, हमेशा टाई ब्रेकर वोट देंगे, यानी कास्टिंग वोट देते हैं ये, ठीक है। जितनी भी पार्लियामेंट्री कमेटी बनती है, जितनी भी पार्लियामेंट्री कमेटी बनती है lok sabha की, वो चेयरमैन को अपॉइंट करते हैं। और खुद खुद कौन सी कमेटी के चेयरमैन होते हैं? बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के, रूल कमेटी के और जनरल पर्पस कमेटी के। इन तीन कमेटी के चेयरमैन जो lok sabha में बनती है ये कमेटीज, इन तीन कमेटीज के चेयरमैन स्पीकर खुद होते हैं और बाकी पार्लियामेंट्री कमेटीज जो lok sabha में बनती है उनके चेयरमैन को ये खुद अपॉइंट करेंगे, ठीक है। तो ये इनके फंक्शंस थे जो हमने पढ़े। अब ऐसी कौन-कौन सी पावर है जो केवल lok sabha स्पीकर के पास है? एक तो मनी बिल को लेकर, मनी बिल को लेकर कोई बिल मनी बिल है या नहीं, फाइनल सर्टिफिकेशन केवल lok sabha स्पीकर दे सकते हैं, राज्यसभा चेयरमैन के हाथ में ये पावर नहीं है। दूसरा, head of the joint sitting, जब जॉइंट सिटिंग होती है तो उसके presiding officer Lok Sabha स्पीकर ही बनते हैं, राज्यसभा चेयरमैन नहीं बन सकते। दूसरा, ये अगर कोई व्यक्ति एंटी डिफेक्शन लॉ यानी टेंथ स्केड्यूल से एंटी डिफेक्शन लॉ से अगर किसी व्यक्ति को डिस्क्वालीफाई करना है, टेंथ स्केड्यूल यानी एंटी डिफेक्शन लॉ से, दल बदल कानून से अगर किसी को डिस्क्वालीफाई करना है तो फाइनल इंटरप्रेटर यही है, फाइनल अथॉरिटी यही है कि क्या वो व्यक्ति सच में डिस्क्वालीफाई होने लायक है या नहीं है। तो ये तीन स्पेशल काम ऐसे हैं जो केवल lok sabha स्पीकर के पास है और किसी के पास नहीं है। स्पीकर को प्रोटेक्शन कैसे कैसे मिलती है? उसको फ्लोर ऑफ द हाउस पे यानी lok sabha में क्रिटिसाइज नहीं किया जा सकता। अगर कोई उसकी बातों को क्रिटिसाइज करता है या उसकी बातों का कंटेम्प्ट करता है तो उसको अपराध की कैटेगरी में माना जाएगा। ठीक है, इनको ऐसे ही रिमूव नहीं कर सकते, आपको चौदह दिन का एडवांस नोटिस देना पड़ेगा इनको रिमूव करने के लिए। ठीक है, इनकी सैलरी आप कट नहीं कर सकते। ठीक, इनकी सैलरी कट नहीं कर सकते, चार्ज्ड एक्सपेंडिचर का हिस्सा है, मतलब डिस्कस तो कर सकते हो, कट नहीं कर सकते। ठीक है, रियल पावर lok sabha के पास होती है। रियल पावर lok sabha के, real power is money power. Money की पावर जो है वो lok sabha के पास होती है। कैसे? देखो, जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ग्रांट ऑफ फंड्स निकलते हैं, हालांकि मैं पहले ये तीन फंड समझाऊं आपको तो ज्यादा अच्छा रहेगा, बट वो मैं नेक्स्ट सेशन में समझाऊंगी। एक बार आप मोटा मोटा जान लें, इस बात को मैं फिर से बता दूंगी। तीन फंड होते हैं अपने पास, उसमें से एक फंड होता है consolidated fund of India. Consolidated fund of India में से कुछ भी अगर ग्रांट ऑफ फंड चाहिए तो आपको lok sabha का आ, मतलब जो परमिशन है वो लेना पड़ेगा, एप्रोप्रिएशन बिल पास कर, करवाना पड़ेगा। ठीक है, अब प्रेसिडेंट रूल के केस में, प्रेसिडेंट रूल के केस में क्या होता है? प्रेसिडेंट रूल लगता तो lok sabha और राज्यसभा दोनों की सहमति से है, लेकिन वो हटाना हो जब प्रेसिडेंट रूल तो केवल lok sabha से सिंपल मेजोरिटी पास होगी, राज्यसभा से पूछा भी नहीं जाता। स्टेट फंड्स को lok sabha यूटिलाइज करेगा। मान लीजिए स्टेट के अंदर प्रेसिडेंट रूल लग रहा है, स्टेट के अंदर प्रेसिडेंट रूल लग रहा है, तो जो स्टेट फंड्स हैं उनको यूटिलाइज करने का काम प्रेसिडेंट का नहीं है, वो lok sabha करेगा। ठीक है, lok sabha डिसोल्यूशन के केस में, lok sabha डिसोल्यूशन के केस में जो नई lok sabha आएगी वो ही एप्रोप्रिएशन दे सकती है। मतलब मान लीजिए कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ग्रांट चाहिए, यानी एप्रोप्रिएशन बिल पास करवाना है, पैसा चाहिए, पुरानी lok sabha डिसॉल्व हो गई, तो ऐसा नहीं है प्रेसिडेंट कुछ आ, कानून बना के उस पैसे को यूज करने की पावर दे देंगे, नो, नई lok sabha जब आएगी तभी आप वो पैसा निकाल सकते हो। यानी ये पावर सिर्फ और सिर्फ lok sabha के ही पास है पैसे से रिलेटेड, इसलिए इसको रियल हाउस कहा जाता है। ठीक है, इसलिए इसको रियल हाउस कहा जाता है। अब देखो, जो हमारे पार्लियामेंट के फंक्शन होते हैं, मेनली क्या होता है, लेजिस्लेटिव फंक्शन। पार्लियामेंट में क्या होता है, कानून बनते हैं, ठीक है, कानून बनाए जाते हैं। कोई भी बिल lok sabha में आया, देन वो राज्यसभा में गया, फिर वो प्रेसिडेंशियल एसेंट के लिए गया, और जैसे ही राष्ट्रपति हस्ताक्षर कर देंगे वो एक्ट बन जाएगा।
ये रिवर्स में हो सकता है, राज्यसभा से lok sabha में गया, फिर प्रेसिडेंट के पास गया, फिर कानून बना, ये भी हो सकता है। बट इट डिपेंड्स कि बिल कौन सा है, वेरी करता है। मनी बिल जैसे केवल lok sabha में ही इंट्रोड्यूस होगा। तो मैं आपको मोटा-मोटा बात बता रही हूँ कि दो हाउसेज हैं, दोनों हाउसेज से पास होने के बाद कोई मैटर प्रेसिडेंट के पास जाता है और वो बिल जो है वो एक्ट बन जाता है। जब तक राष्ट्रपति किसी चीज पे हस्ताक्षर नहीं करेंगे वो बिल ही रहेगा। राष्ट्रपति के एसेंट, राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद कोई बिल एक्ट बनता है। टाइप्स ऑफ बिल हम लोगों ने कर लिए हैं, चार तरीके के बिल होते हैं। ये आपको यूट्यूब की ही प्लेलिस्ट में मिल जाएगा कितने तरीके के बिल होते हैं और सभी में डिफरेंस क्या होता है। Real power is with Lok Sabha, ये बात हम लोगों ने कर ली है। तो ये हमारी क्लास के अंदर आज का सेशन था lok sabha. अब इसके बाद कौन कितने तरीके के सेशन होते हैं, कितने तरीके के मोशन होते हैं, कितने तरीके के फंड्स बनते हैं, इनकी बातें करेंगे। आज की क्लास का आपका क्वेश्चन ये है कि date of election of speaker, date of election of speaker कौन फिक्स करता है? Date of election of speaker is fixed by, ठीक है, कौन फिक्स करेगा election कब होगा स्पीकर का, ये क्वेश्चन आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, और साथ में ये बताना है आपके स्टेट की lok sabha सीटें कितनी हैं। Thank you so much, take care, bye bye.